Hello everyone, today our topic is vector. आज हम vector के बारे में पढ़ेंगे कि vectors क्या होते हैं। Vector टू टाइप के होते हैं, स्केलर vector और सिंपल vectors. तो अब हम देखेंगे scalar vector. Scalar vector, scalar vector हमारे कौन कौन से होते हैं? Scalar vector, scalar are those physical quantity. ये कौन सी क्वांटिटी है फिजिकल? ये वो क्वांटिटी है जो क्या रखती है, magnitude, केवल magnitude, ना कि direction, सिर्फ ओनली ऑन magnitude. तो इसकी डेफिनेशन क्या होगी? Scalar are those physical quantity which have magnitude only but no direction. इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं? मास, लेंथ और टाइम और वर्क। ये इसके क्या एग्जाम्पल है जो क्या रखते हैं, सिर्फ magnitude, इनकी कोई भी direction नहीं होती, सिर्फ इनका magnitude होता है, इनकी कोई direction नहीं होती। सेकंड हमारे पास क्या है, vectors. Vectors क्या होते हैं? Vectors वो physical quantity होती हैं जो क्या रखती है, magnitude तो रखती ही है और उनके साथ साथ क्या रखती है, direction. जैसे हम इनके एग्जाम्पल लेंगे, क्या होंगे, velocity, velocity और acceleration. तो इनके ये एग्जाम्पल है। Velocity और acceleration क्या रखते हैं, magnitude as well as direction. अब हम देखेंगे vectors के टू टाइप। Vectors कितने टाइप के होते हैं? टू टाइप के, polar vector and axial vector. तो इसके अंदर जो हमारे पोलर vector है, पोलर vector क्या होते हैं? तो पोलर vector और एक्सियल vector ये दो टाइप है। तो पोलर vector क्या होते हैं? पोलर vector जो vector स्टार्टिंग पॉइंट रखते हों, जिनका मतलब एक स्टार्टिंग पॉइंट हो, या फिर हम बोल सकते हैं in definition these are those vector which have starting point, या फिर हम बोल सकते हैं पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन। वो क्या होते हैं हमारे पोलर vector. जैसे पोलर vector के एग्जाम्पल कौन कौन से हैं हमारे, force और displacement, ये हमारे क्या है, पोलर vector. नेक्स्ट हमारा क्या है, एक्सियल vector. एक्सियल vector हमारे कौन से होते हैं? एक्सियल vector वो vector होते हैं जो क्या रखते हैं, रोटेशनल इफेक्ट, और जो एक्ट करते हैं अलोंग द एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस। तो इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, एंगुलर velocity एक्सियल vector के, angular velocity, torque, angular momentum, ये क्या है इसके एग्जाम्पल। और हम देखेंगे कि जो हमारे अलोंग द एक्स एक्सिस जो हमारी रोटेशनल होती है वो कैसे होती है। जैसे हम कोई एग्जाम्पल ले, वो हमारा एग्जाम्पल सबसे मेन जो एग्जाम्पल है वो क्या हमारा राइट हैंड रूल। अगर हम लेते हैं Right hand rule. Right hand rule के अंदर हम देखते हैं जो हमारा ऊपर की तरफ होता है थंब, जिसको हम बोलते हैं, उस direction में जो हमारा होता है वो हमारा होता है मोशन, जिसको हम बोलते हैं vector. जो हमारा फिंगर इस फिंगर के साइड में होता है उसको हम बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड, और जो हमारा इस फिंगर की साइड में होता है उसको बोलते हैं हम करंट। तो ये करंट को रिप्रेजेंट करता है, ये मैग्नेटिक फील्ड को, और जो हमारा ऊपर की साइड होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, मोशन को, यानी कि vector को। तो अब हम देखेंगे इसकी कुछ टर्म्स। तो देखो सबसे पहले हम देखते हैं मॉड्यूलस ऑफ vector. तो मॉड्यूलस ऑफ vector क्या होता है, जो magnitude होता है vector का, जिसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसे, क्योंकि जो ये एरो का सिंबल है ये तो हमारा किसको रिप्रेजेंट करता है, vector को, लेकिन अगर magnitude हो जाए इसका तो वो किसको रिप्रेजेंट करता है, मॉड्यूलस ऑफ vector को। और इस magnitude का मतलब है कि हमारा जो vector होता है वो हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव। इसके अंदर अगर हम कुछ भी वैल्यू आएगी वो नेगेटिव आएगी तो भी हमारा मॉड्यूलस ऑफ vector हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव। सेकंड, दूसरा हमारा क्या है, यूनिट vector. यूनिट vector कौन सा होता है, यूनिट vector वो होता है अगर हम सिंपल vector और ए कैप की मल्टीप्लाई करें तो वो हमेशा किसके इक्वल आएगी, वन के इक्वल, मतलब यूनिटी के इक्वल आएगी। या फिर हम बोल सकते हैं इसकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग कि जो unit vector of a given vector is a vector of unit magnitude and has the same direction, और इसकी क्या रखता है, same direction as that of a given vector. या फिर हम बोल सकते हैं कि भी कोई भी यूनिट vector है उसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ऐसे ए के ऊपर कैप लगा के हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये हमारा क्या कहलाएगा, यूनिट vector. नेक्स्ट हमारा पॉइंट है थर्ड पॉइंट, ये हमारा फर्स्ट पॉइंट था, ये सेकंड पॉइंट था यूनिट vector, और ये हमारा क्या होगा next third point. Third point हमारा क्या है, इक्वल vectors. इक्वल vectors कौन से होते हैं, इक्वल vector वो vector होते हैं जो इक्वल magnitude और सेम direction रखते हों। जैसे हमारा ए यूनिट vector किसके इक्वल है, हमें बी यूनिट vector के, तो इसका मतलब क्या है, ये दोनों के दोनों vectors क्या रखते हैं, सेम magnitude और सेम direction. नेक्स्ट हमारा क्या है, नेगेटिव vectors. नेगेटिव vector क्या होता है, a negative vector of a given vector is a vector of some magnitude but act करता है इन डिफरेंट या फिर अपोजिट direction ऑफ vector. मतलब अगर हमारे दो vector हैं, A vector है और एक हमारा क्या है बी vector, या फिर हम दोनों सेम vector लेके चलते हैं, हमारा A vector और A vector दो vector, उन दोनों का अगर magnitude तो क्या हो सेम, लेकिन उनकी direction क्या हो अपोजिट, तो एक क्या होगी नेगेटिव और एक क्या होगी पॉजिटिव। तो इसका मतलब हम बोलते हैं नेगेटिव vector. कौन से होते हैं negative vector, A vector is equal to minus का A vector.
तो ये हमारे क्या हो गए, नेगेटिव vector. नेक्स्ट हम देखते हैं को इनिशियल vector. को इनिशियल vector कौन से होते हैं? कौन इनिशियल vector वो होते हैं जो जिनका जो इनिशियल पॉइंट है या फिर हम बोल सकते हैं जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो क्या होगा, सेम। मान लो ये क्या है, A vector और ये बी vector है, लेकिन इनका जो स्टार्टिंग इनिशियल पॉइंट क्या है दोनों का एक ही है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, को इनिशियल vector. नेक्स्ट हमारा क्या है, कोलिनियर vector. अब हम देखेंगे कोलिनियर vector. कोलिनियर vector का मतलब है कि दो vector जो मूव कर रहे हैं या तो सेम direction में या फिर हम बोल सकते हैं दो vector मूव कर रहे हैं अपोजिट direction में, तो उन दोनों को हम क्या बोलते हैं, कोलिनियर vector. अगर वो सेम direction में मूव कर रहे हैं तो हम उनको क्या बोलेंगे, parallel straight line. Parallel straight line है तो फिर हम उनको क्या बोलेंगे, पैरेलल vector, जो किसकी तरह बिहेव कर रहे हैं, अनइक्वल magnitude की तरह। तो अब देखो अगर दूसरे vector हैं वो क्या है, इक्वल magnitude तो है बट वो क्या है, direction उनकी क्या है, अपोजिट है। इक्वल magnitude लेकिन direction अपोजिट है, दो vector मूव करें तो उनको भी हम क्या बोलेंगे, कोलिनियर vector. लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि जो उनका magnitude है वो भी सेम नहीं होता और लेकिन direction में एक में मूव करते हैं तो वो भी हमारे कोलिनियर कहलाएँगे। या फिर हम बोल सकते हैं अगर अपोजिट direction वाला vector छोटा है एज कंपेयर टू इस direction वाले vector से, तो ये भी हमारे क्या होंगे, कोलिनियर vector. नेक्स्ट हम देखते हैं कोप्लेनर vector. कोप्लेनर vector कौन से होते हैं, these vector which act as a same plane, जो किसके अंदर होते हैं, सेम प्लेन के अंदर एक्ट करते हैं। हाउ, देखो ये क्या है हमारा, हमने मान लिया ये हमारा है A vector और ये हमारा मान लिया हमने क्या है सी vector, और ये इन दोनों के बीच में जो मूव कर रहा है वो हमारा बी vector. तो ये हमारा क्या होगा, कोप्लेनर vector. नेक्स्ट हमारा क्या है, लोकलाइज्ड vector. अब एक हमारा लोकलाइज्ड vector होता है, उसका मतलब क्या होता है कि भी जो vector है वो जो इनिशियल पॉइंट होता है उनका वो हमेशा क्या रहता है, फिक्स। तो उसको हम या तो फिक्स vector भी बोल सकते हैं या लोकलाइज्ड vector भी बोल सकते हैं। और नॉन लोकलाइज्ड vector क्या होता है, जिनके अंदर जो हमारा इनिशियल पॉइंट है वो फिक्स नहीं होता, उनको हम या तो नॉट फिक्स vector भी बोल सकते हैं या फिर हम उनको नॉन लोकलाइज्ड vector भी बोल सकते हैं। तो ये थे हमारे vectors. अब हम देखते हैं रेक्टेंगुलर कंपोनेंट ऑफ vectors. अब रेक्टेंगुलर कंपोनेंट ऑफ vectors के अंदर हम कैसे देखेंगे, वो एक एग्जांपल के थ्रू हम क्या कर लेते हैं, सॉर्ट आउट कर लेते हैं। लेकिन हाँ एक बात और, अगर आपको अलजेब्रिक फॉर्म में vectors देखने हो तो हम कैसे देखेंगे। मान लो अगर हमारे पास क्या है, ट्रायंगल, ट्रायंगल के अंदर ये क्या है हमारी राइट एंगल ट्रायंगल। इसके अंदर अगर ये vector क्या है हमारा A vector और ये vector क्या है हमारा बी vector, तो जो ये होगा ये हमारा आर vector होगा, और जो हमारा आर vector होगा वो किसके इक्वल होगा, A vector प्लस का बी vector के इक्वल होगा। ठीक है, तो अब हम देखते हैं rectangular component of a vector. इसमें हम दो direction लेते हैं, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। ये क्या है हमारा पॉइंट है। अब हम देखते हैं कि कंपोनेंट ऑफ vector, हमने यहाँ पर कोई vector लेट कर लिया जिसको हमने आर से डिनोट कर दिया, तो यहाँ से ये मीट है, ये हमने पॉइंट ले लिया क्यू, और ये यहाँ से मीट है, ये हमने पॉइंट ले लिया पी। तो इसके अंदर जो इन दोनों के बीच में लाइन ड्रॉ होगी उसको हम लेट कर लेते हैं कि ये हमारा क्या है A vector, ये हमारा क्या है ए वाई, और ये हमारी लाइन क्या है ए एक्स, या फिर ये भी ए एक्स और ये भी ए वाई है। तो ये हमारा कौन सा vector है, जे vector, और ये हमारा आई vector. हाँ, मैं आपको बताना भूल गई कि जो हमारे vector होते हैं उनको हम आई, जे और के की टर्म में हम डिनोट करते हैं। जैसे अगर हम कोई भी आर vector लें तो वो किसके इक्वल होगा, आर vector इज इक्वल होगा X I minus Y J plus Z के vector के इक्वल होगा। तो अब हम इसके अंदर देखते हैं, इसके अंदर हम पहले फाइंड आउट करेंगे कि जो हमारा कोस थीटा है वो किसके इक्वल होगा, कोस थीटा किसके इक्वल होगा। According to Pandit Badri Prasad rule के अकॉर्डिंग पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो इसके इस रूल के अकॉर्डिंग जो हमारा कोस थीटा है वो किसके इक्वल होगा, O P divide by O R, O P divide by O R के इक्वल होगा। और जो हमारा यहाँ पर ओ पी आएगा वो किसके इक्वल आएगा, ओ आर कोस थीटा के इक्वल आएगा। लेकिन हमारा जो ओ पी है वो किसके इक्वल है, ए एक्स के इक्वल। तो ए एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी, ए कोस थीटा। ए क्यों आया, क्योंकि जो ओ आर है वो किसके इक्वल है, ए के इक्वल है। नेक्स्ट हम करते हैं साइन थीटा। अब यहाँ से अगर हम साइन थीटा की वैल्यू निकालेंगे तो वो किसके इक्वल आएगी, O P R by O R. तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, P R is equal to O R sine theta.
A Y is equal to A sine theta. P R किसके इक्वल है, ए वाई के इक्वल, और ओ आर किसके इक्वल है, हमें पता ही है ए के इक्वल। तो अब हम क्या करेंगे, squaring and adding both side, squaring and adding both side. इस इक्वेशन की और इस, इस इक्वेशन की दोनों की क्या करेंगे, स्क्वेयरिंग करेंगे और दोनों का ऐड करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, A X square plus A Y square is equal to O R square sine square theta plus cos square theta. तो A X square plus A Y square A square sine square theta plus cos square theta किसके इक्वल होता है, वन के। तो ये क्या आ गई हमारी इक्वेशन। तो इसके अकॉर्डिंग हम बोल सकते हैं कि जो हमारा ए स्क्वायर होगा वो किसके इक्वल होगा, this square plus this square. ये देखो यहाँ से this square plus this square, ये हमारी कौन सी है, पाइथागोरस थ्योरम भी है। तो जो हमारे Vectors के सम होते हैं उनको हमें ऐसे शॉर्ट आउट करना है, और vector की जो इक्वेशन होंगी वो हमेशा आई, जे और के की फॉर्म में होंगी। इनको हम Vectors को ऐसे ड्रॉ करेंगे, लेकिन आई जे के तो आगे उसके अंदर भी यूज होंगे जो हमारे मैट्रिक्स है, तो उनमें इनमें सिर्फ इतना ही डिफरेंस है कि इनको हम एरो से vector लगा के शो करेंगे। तो ये था हमारा vector का concept. Thank you so much for watching my video.